सत श्री अकाल बेटा जी, आज हम डिस्कस करेंगे कैपेसिटर्स के बारे में। तो आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कैपेसिटर्स का यूज़ क्या है, क्यों यूज़ किया जाता है। आपने अगर कोई पुराना ट्रांजिस्टर खोला होगा तो वहाँ पर आपको काफ़ी इस तरह के सिलेंड्रिकल टाइप कैपेसिटर्स देखते हैं। कई बार ये इस शक्ल के भी होते हैं और आपको ये पुराने रेडियो अगर तोड़ेंगे तो उसके अंदर से काफ़ी सर्किट्स में, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स में ये कैपेसिटर्स पाए जाते हैं। तो इनके बारे में डिस्कस करना है, ये यूज़ ही क्यों किए गए इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में, इसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कैपेसिटर है क्या, तो अगर अगर हमें सबसे पहले बात करनी हो कैपेसिटर के बारे में, ये एक डिवाइस ही है, एक यंत्र ही है, जैसे हमारी बैटरी है उसी तरह से ये डिवाइस है to store electric charge. Charge बोल दीजिए, एनर्जी बोल दीजिए, इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करने के लिए, जैसे just like battery, just like battery, जिस तरह से बैटरी चार्ज स्टोर करती है, ये भी चार्ज स्टोर करती है, बट थोड़े टाइम के लिए। इसका यूज़ क्यों है, इसको बैटरी की जगह इसको क्यों यूज़ कर रहे हैं, फिर बैटरी छोटी छोटी यूज़ कर लीजिए। कैपेसिटर में ऐसी क्या खास बात है कि हम इसे यूज़ कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में। तो they are used they are used in electronic circuits electronic circuits to provide continuous power supply. Electronic circuit में कंटिन्यूस पावर सप्लाई मिले, हमारी कोई भी डिवाइस कोई काम करना है तो उसको कंटिन्यूस पावर सप्लाई मिले, इसके लिए यूज़ किया जा रहा है। सेम ही यूसेज होता है फ़ैन में, जो आपने कैपेसिटर देखे हैं वाइट कलर के बड़े बड़े, उसका भी सेम यूज़ रहता है कि अगर इलेक्ट्रिसिटी जो पीछे से आ रही है, अगर उसमें कुछ गड़बड़ होती है, कुछ चेंज होता है, तो हमारा कैपेसिटर हेल्प करे कंटिन्यूस सप्लाई देने का, जिससे हमारी कोई भी डिवाइस है वो आसानी से, अच्छे से, स्मूथली चल सके। अब ये जो कॉन्सेप्ट है ये हम ऑलरेडी यूज़ करते हैं, इस तरह का जो कॉन्सेप्ट है हम ऑलरेडी यूज़ करते हैं घरों में। कैसे, देखिए फॉर एग्जांपल इस पॉइंट को समझते हैं, सेकंड पॉइंट को। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक नलका है और यहाँ पर पानी जो है कभी आता है कभी नहीं आता, यानी कि रुक रुक कर आ रहा है। तो आप अगर यहाँ पर सपोज़ कीजिए नहाने घुस गए तो तीन बूंदें गिरी, उसके बाद रुक गई, तीन बूंदें गिरी फिर रुक गए, तो आपको कंटिन्यूस सप्लाई नहीं मिल रही, कंटिन्यूस सप्लाई of water. इस केस में क्या हुआ, वाटर की सप्लाई आपको नहीं मिल रही, आप परेशान हैं, तो क्या करें, आप ऑटोमेटिकली ये इलाज कर चुके हैं। कैसे? आपका जो पानी का नलका है उसको पहले उसकी जो सप्लाई है उसको एक जगह स्टोर कर लेते हैं और इसको हम क्या बोल देते हैं, टैंक बोल देते हैं। अब चाहे ये तीन बूंदे के बाद रुक जाए, पर पानी जो है वो स्टोर होता जाएगा। पर यहाँ से अब जब हम टैंक से पानी लेंगे और अब हमें कंटिन्यूअस सप्लाई पानी की मिलेगी, कंटिन्यूअस सप्लाई पानी की मिलेगी। यही काम कैपेसिटर कर रहा है। यानी कि अगर इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में जो सोर्स से, बैटरी से, जो आपकी बैटरी है फॉर एग्जांपल, वहाँ से कुछ चार्ज आ रहा है बट कंटिन्यूअस नहीं आ रहा, तो ये जो आप परेशान हो जाएंगे, या कोई डिवाइस जो उसका काम है वो ठीक से नहीं हो पाएगा। तो इसके कारण क्या किया, एक टैंक लगा दिया। तो हम क्या लगाते हैं, कैपेसिटर लगा देते हैं हमारे इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में, जो चार्ज स्टोर करके रखता है, a device to store electric charge, और वो तब प्रोवाइड करेगा कंटिन्यूस सप्लाई जब यहाँ पर कोई दिक्कत होती रहे। तो हमें अगर देखा जाए इस आदमी को चिंता ही नहीं है कि वहाँ पानी में क्या गड़बड़ हो रही है, तीन बूंदें आ रही हैं या दो बूंदें आ रही हैं, उसको फ़र्क नहीं पड़ता, अब पानी उसके लिए स्टोर है। अगर इसमें कोई कमी आती है तो यहाँ से पूरी की जा सकती है। तो ये एग्जैक्टली तो नहीं है एनालॉजी की एकदम फिट होगी, बट हम उसका भाव जो है, कैपेसिटर का यूसेज का भाव जो है वो इस एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। तो मैं रिपीट कर रहा हूँ, they are used in electronic circuits to provide continuous power supply. किस तरह से वो हमने समझ लिया। दे स्टोर चार्ज, अगर कुछ इलेक्ट्रॉनिक सप्लाई में गड़बड़ होगी तो ये अपना चार्ज डिस्चार्ज करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में प्रोवाइड करेंगे, जिससे हमें कंटिन्यूस सप्लाई मिल सके, कंटिन्यूस लगातार हमारे पास जो है इलेक्ट्रॉनिक चार्जेस आ सकें। अब ज़्यादातर, ज़्यादातर इन्हें we represent capacitors in electronic circuits as this. दो डंडे लगाते हैं जिस और यहाँ पर दो ऐसे कनेक्शन दिखा देते हैं। ये वायर समझ लीजिए और ये प्लेट्स हैं। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में से मेंशन किया जाएगा कैपेसिटर को। अगर देखा जाए ये किसकी नोटेशन है स्पेशली, ये है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की, यानी कि दो प्लेट्स पैरेलली पड़े हों, ऐसे आमने सामने पड़ी हों तो उसे बोला जाएगा पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। तो ज़्यादातर हम पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का ही साइन यूज़ करते हैं सभी कैपेसिटर्स के लिए। ये ज़्यादातर जो होंगे जैसे हमने बोला पैरेलल प्लेट कैपेसिटर को देख लेते हैं, ये हम देख रहे हैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, यानी कि दो प्लेट्स पैरेलल पड़ी हुई हैं कैपेसिटर। तो इस तरह से कुछ दूरी पर, ये दूरी इतनी नहीं होती है, ये सिर्फ समझाने के लिए की जा रही है। ज़्यादातर तो एकदम चिपके होते हैं ये एक दूसरे से और बीच में एक मीडियम होता है, बट समझने के लिए हमें ये फिगर बनाना पड़ रहा है जिससे आपको समझ आए। और ये जो चीज़ मैं बना रहा हूँ बीच में, इसका मतलब है कि जो बीच में मीडियम होगा, अगर आपने कैपेसिटर कभी तोड़ा है, अंदर से देखा है, तो आप जान जाएंगे कि ये प्लास्टिक का कुछ मीडियम होता है जिसके कारण इंसुलेशन रहे। ये एक इंसुलेटर की तरह काम करता है, इंसुलेटर, और ये एक डायइलेक्ट्रिक, डाया इलेक्ट्रिक मीडियम कहलाता है। कैसे चूज़ करते हैं वो देखते हैं। अगर कुछ नहीं होगा तो एयर होगा, जो ज़्यादातर हमारे फॉर्मूलेज में हम एयर मानते हैं कि हवा है बीच में, वैक्यूम है बीच में, और ये दो प्लेट्स कनेक्टेड हैं, इस तरह से इनमें वायर्स निकली हैं। ये रिप्रेजेंटेशन इनकी सिंपल रिप्रेजेंटेशन इस तरह से होती है। ये है हमारी दो प्लेट्स जो पैरेलल हैं और ये है उसके बीच में मीडियम। अगर देखा जाए, हम पैरेलल प्लेट की बात करें, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर जो लास्ट वीडियो में हमने उसकी डेरिवेशन भी की थी, उस डेरिवेशन में हमने देखा कि जो हमारा कैपेसिटी होती है, जैसे कैपेसिटी होती है कैपेसिटर की, यानी कि कैपेसिटर कितना चार्ज स्टोर कर सकता है, यानी कि what is, इसको एक स्पेशल वर्ड दिया जाता है कैपेसिटेंस। कैपेसिटेंस जैसे कोई टंकी कितना पानी स्टोर कर सकती है, उसी तरह से कैपेस-, जो एक कैपेसिटर है वो कितना चार्ज स्टोर कर सकता है, उसको बोला जाता है कैपेसिटेंस। हमने पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के केस में ड्राइव की थी और इसको डिनोट करते हैं सी से, और ये निकली थी A epsilon naught by D, यानी कि डिपेंड करेगी कैपेसिटी एरिया पर, डिस्टेंस पे, जो दो प्लेटों के बीच में डिस्टेंस है उस पर, और एप्सिलॉन नॉट मतलब जो अंदर का जो बीच का मीडियम है उस पर। ये इसके यूनिट क्या होंगे? इसके यूनिट फैराड होते हैं, जो हमारे साइंटिस्ट फैराडे को रिस्पेक्ट के लिए इसके जो यूनिट माने जाएंगे कैपेसिटर के, वो माना जाएंगे फैराड। अगर आप कोई भी कैपेसिटर देखें, ऐसे इस तरह से सिलेंड्रिकल कैपेसिटर लेता हूँ, तो यहाँ पर लिखा होता है, उसके में हमेशा लिखा रहेगा पंद्रह फिफ्टीन माइक्रो फैराड, क्योंकि फैराड अकेले जैसे कूलम है, बहुत बड़ा यूनिट है, तो ज़्यादातर माइक्रो कूलम ही यूज़ किया जाता है। उसी तरह से ये फिफ्टीन माइक्रो फैराड का मतलब क्या है, fifteen into ten raise to power minus six farad. Micro use करते हैं क्योंकि फैराड अकेले में एक फैराड बहुत बड़ी वैल्यू हो जाती है, तो ज़्यादातर हम माइक्रो वैल्यूज यूज़ करते हैं। तो ये कैपेसिटेंस कहलाएगी। इसके यूनिट जो हैं ये दिए हमने, क्या लिख दिए, ये यूनिट हैं कि कैपेसिटेंस को इस तरह से बोला जाए। अब थोड़ा सा इस पर चर्चा करेंगे कि ये ये जो हमें फॉर्मूला ड्राइव होता है, हमने लास्ट डेरिवेशन यहीं छोड़ी थी और अब यहाँ से ही कंटिन्यू करते हैं कि इससे हम क्या चीज़ समझें। अगर आपने कैपेसिटर तोड़ा है, अंदर से देखा है, तो ये तीनों चीज़ें आप समझ जाएंगे, बहुत ईजी है। यानी कि कैपेसिटेंस बोला जा रहा है किसी कैपेसिटर की कैपेसिटी, दोबारा से यहाँ पे लिख देता हूँ, कैपेसिटर की कैपेसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, जितना एरिया हो। तो हम ट्राई करेंगे कि ये जो प्लेट्स हैं इनका एरिया जितना बड़ा हो सके। अब इन्फानाइट तो नहीं कर सकते ना, जगह की लिमिटेशन है, सर्किट की लिमिटेशन है, तो जितना हो सकेगा उतना हम उसको बड़ा रखेंगे। पड़ती है अगर हमारी डी की वैल्यू कम हो जाती है तो हमारा कैपेसिटेंस बढ़ता रहता है, यानी कि जो कैपेसिटर की कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी। तो इसके हिसाब से हमें कैपेसिटर डिज़ाइन करना चाहिए। तो ये जो फॉर्मूला मिला ये सारी वैल्यू कांस्टेंट है, यानी कि कितने एरिया की प्लेट लेनी है, बीच में कितना डिस्टेंस रखना है, ये आप डिसाइड कर सकते हैं जब आप कैपेसिटर बना रहे हैं। और बीच में क्या मीडियम रखना है इस पर भी डिपेंड करेगा। अगर मीडियम अच्छा होगा, ये तो वैक्यूम के लिए है, अगर कोई वैल्यू ऐसी हो जो इससे ज़्यादा बड़ी हो, कोई ऐसा कोई ऐसा मटेरियल हो जब उसको अंदर रखा जाए या इंसुलेटिंग मटेरियल, तो वो इससे बड़ी वैल्यू दे दे, तो हमें फ़ायदा होगा, कैपेसिटेंस बढ़ जाएगी, यानी कि capacity to hold charge, charge को पकड़ के रखने की कैपेसिटी जो है उस कैपेसिटर की बढ़ जाएगी। तो ये दो चीज़ें समझ लेते हैं, दो तीन। जैसे एरिया को समझ लेते हैं, एरिया से क्या फ़र्क पड़ रहा है। देखिए ये एक प्लेट है और ये एक प्लेट है। आप बताइए ज़्यादा चार्ज किस में रहेगा, तो ऑब्वियसली आप बोलेंगे ये बड़ी प्लेट में। क्यों? ज़्यादा एरिया है तो ज़्यादा चार्ज जो है एकोमोडेट कर सकते हैं, ज़्यादा चार्ज अपने पास रख सकती है। तो जब एरिया बड़ा हो गया तो ज़्यादा चार्ज हम स्टोर कर पाएंगे। उसी तरह की बात हुई, बड़ी टंकी ले ली तो ज़्यादा पानी स्टोर कर पाएंगे। उसी तरह से पानी की तरह यहाँ क्या हो जा रहा है, चार्ज हो जा रहा है। दूसरी चीज़ डिस्टेंस, यानी कि अगर दो प्लेट्स हों, ये यहाँ पर दो प्लेट्स बनाते हैं। अब मैं सीधा सीधा ही प्लेट्स इस तरह से बना रहा हूँ, इस तरह से नहीं बना रहा हूँ, साइड व्यू नहीं दिखा रहा हूँ, सामने से आपको उसका एज ही दिख रहा है। एक ये डिस्टेंस हो जाए और यहाँ पर इसको दूर कर दें, इतना दूर कर दें, या इनको बहुत पास ले आएँ, यही हो सकता है डिस्टेंस के साथ। इसी तरह से कर सकते हैं, या तो डिस्टेंस बहुत बढ़ा देते हैं या डिस्टेंस बहुत ही कम रखते हैं। अब इसमें फ़ायदा किस केस में होगा, देखिए अगर सपोज़ कीजिए यहाँ पर मेरा पॉजिटिव चार्ज होता है और यहाँ नेगेटिव, तो अगर आप डिस्टेंस बढ़ाएंगे, इनके बीच की अट्रैक्शन, इनको होल्ड करने की ताकत, चार्ज को इन प्लेट्स पे रखने की ताकत कम हो जाएगी, क्योंकि डिस्टेंस बढ़ जाएगा। अगर यहाँ देखिए, यहाँ पॉजिटिव और नेगेटिव में कितना डिस्टेंस आ गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा, चार्ज होल्ड कैपेसिटी कम हो जाएगी। और अगर मैं पास में रखता हूँ तो क्या होगा, डिस्टेंस कम हो जाएगा, तो मैं ज़्यादा चार्ज रख पाऊंगा, क्योंकि अब अट्रैक्शन जो है वो स्ट्रांग है, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव आपको कितने करीब में दिख रहे हैं। तो हमारी कैपेसिटर में यही कोशिश रहेगी कि डिस्टेंस कम से कम हो। इसीलिए देखिए जब एरिया बढ़ा रहे हैं तो कैपेसिटेंस भी बढ़ रही है, एरिया बढ़ाया कैपेसिटेंस भी बढ़ी। और जब डिस्टेंस कम किया, लेस किया, जब इसको कम किया, इस डी की वैल्यू कम की, तो कैपेसिटेंस बढ़ा। तो इसीलिए अगर आपने वो, अ, कैपेसिटर्स के पार्ट्स देखे हैं तो वो एकदम से चिपका चिपका ही होता है दूसरी प्लेट के साथ, एक फिल्म सी लगाई जाती है इसके अंदर जिससे वो मिनिमम डिस्टेंस हो।